वेलकम फ्रेंड्स आज में आपके लिए कोई रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ बलकि विंटर स्पेशल रेसिपी चूड़ा मतर को स्वादिश्ट बनाने वाले स्पेशल मसालों का जायका लेकर आई हूँ तो फ्रेंड्स आज में आपको बताऊंगी कि स्वादिश्ट चूड़ा मतर बनाने का मसाला आप घर पर ही बड़ी आसानी से कैसे त्यार कर सकते हैं इसे बनाने के लिए मैंने 1.5 कप जीरा लिया है 1.5 कप बड़ी लायची ली है 3.4 कप हरी लायची ली है 7-8 पीसेज डालचीनी के लिए है एक जाय फर लिया है 1.3 कप काली मिर्च ली है 1.3 कप जावीत्री लिया है और 8-10 तेजपत्ते के लिए है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आपने अभी तक मेरा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर कर लें और बैल आइकन प्रेस करना तो बिल्कुल ना भूलें जिससे मेरी सभी रैसिपीस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले मैंने फ्लेम ओन कर ली है और कड़ाई को गर्म कर लिया है सबसे पहले कड़ाई में जीरा एड़ करेंगे और लगभर 3-4 मिनट करने में थोड़ा ज़्यादा समय लगता है तो मैं ऐसे यहां पर पहले डाल रही हूं और इसके बाद कि अब मैं बड़ी इलाइची एड़ करूंगी डालचीनी डालूंगी छोटी इलाइची डाल रही हूं काली मिर्च डालूंगी नेक्स्ट मैं जावित्री एड़ करूंगी और अब तेजपत्ता डाल रही हूं और लास्ट में मैं जाइफल को छोटे पीसेज में करके यहां पर एड़ कर रही हूं और लगभग 3-4 मिनट ड्राइ रोस्ट कर लेंगे मसालों को रोस्ट कर लेने से यह अच्छे से पिस जाते हैं और इनका फ्लेवर भी बहुत अच्छा सा आता है और अब लगभग 4 मिनट हो गए हैं तो इन्हें हम एक प्लेट में टांसफर कर लेंगे और ठंडा होने के लिए लगदेंगे अब मसाले ठंडे हो गए हैं तो एक ग्राइंडर जार लेकर उसमें सारे मसालों को एड़ कर लेंगे ये देखे मैंने मसाले अड़ कर लिए हैं और अब इन्हें हम ग्राइंड कर लेंगे और महीन पीस लेंगे ये पिस गए हैं तो इन्हें अब हम एक बॉल में ट्रांसफर कर लेंगे और ठंडा करके एरटाइट जार में भरकर रख लेंगे फ्रेंड्स ये स्वादिश चूड़ा मतर मसाला बिलकुल तयार है आप इसे तीन चार महीने तक यानि कि पूरी सर्थियों तक यूज कर सकते हैं आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करें और कमेंट में अपना एक्सपीरियंस शेयर करें साथी लाइक एंड शेयर करें ग झाल